सियासाद वगेरा बहुत हो गया है, तो मैंने लिखा एक उट्छ, मुझे यकीन है, आप सब कही न कही गनेक्ट करेंगे, तो, पीस का मेरे टाइटल है, पसंद है मुझे, मैं पलुट बहुत गनेक्ट करती हूँ, आप लोग भी कही न कही गनेक्ट utno, तो मैं सुनाती हूँ, हाँ मैं नहीं शर्मा पाती उतना शायद जितना मुझे शर्माना चाहिए, क्योंकि छोटी-छोटी बातों पर खुलकर हसना पसंद है मुझे, हाँ मैं नहीं पहनती वो कपरे जो शायद सब को अच्छे लगे, क्योंकि अपने आराम का लिवास पहनना पसंद है मुझे, हाँ मैं नहीं सुन सकती रह चलते किसी की कोई भी बात, क्योंकि बेबाग बेधरत कहना पसंद है मुझे, हाँ मेरे मा की चूडियां मैं अक्सर पहन जाया करती हूँ, नहीं समझाती खुद को कि क्या ज़स्ता है मुझ पर जादा मैं नहीं बताया करती हूँ, क्योंकि अपने हाथों में वो चूडियां और घडी दोनों सजाना पसंद है मुझे, हाँ मेरा पूरा घर मैंने अपने हातों से सजाया है, तहजीब, मुस्कान और मुख्त, इन अच्छी लगती है पैरों में पाइल की चंचन मुझे बेशक, पर जो रोके मेरे कदम ऐसी बेडियों को तोड़ जाना पसंद है मुझे. और आगे है, इन लाइन से भी मैं बहुत जादा करनेक करती हूँ. मेरे मा के साथ रसोई में खुशिया यादे और खाना तीनों एक साथ पकाती हूँ मैं. पर अब जिम्मेदारीयों के इन सफर में अपने पापा का सहारा बन जाना पसंद है मुझे. हाँ, बच्पन में घर-घर खेलते वक्त गुरिया सजाय करती थी मैं. पर अब महेंदर सिंग्ग धोनी के चक्पके पे चलाना पसंद है मुझे. हाँ, मैं नहीं चल सकती सारे नियम उपर और नहीं माने जाते मुझे सारे काइदे. क्योंकि अपने पसंद के हर चीज कर जाना पसंद है मुझे यही था और एंड एक मुहबत के मतलब कुछ वर्ट के साथ करती हूँ सुनिये का कि कम वक्त अफसोस के नींद टूटने का जा नहीं रहा तब से जब से पता चला है कि कल रात तसबूर में आये थे तो तसबूर का मतलब खाब होता है शुक्रे